Have we just done it?
Uh, it's back there. We've done them. There's no one in.
Ah, okay.
लंदन के एक इलाके में लेबर पार्टी की उम्मीदवार उमा कुमारन घर घर जाकर संभावित मतदाताओं से अपील कर रही हैं कि सात मई को होने वाले आम चुनावों में वो उन्हें संसद तक पहुंचाएँ।
54, the Horizon.
श्रीलंकाई मूल की उमा उस ब्रिटिश एशियाई समुदाय का हिस्सा हैं जिसकी महिलाएँ अब राजनीति में कदम रख रही हैं।
This is your first general election.
लेकिन महिलाओं के लिए राजनीति अब भी स्वाभाविक करियर नहीं है।
Think about it, okay? Yeah, I will. Nice to meet you. You know, when you are going go into a meeting
जब मैं किसी मीटिंग में जाती हूँ और देखती हूँ कि मैं अकेली महिला हूँ और एशियाई भी, तो लगता है कि ऐसा क्यों है? यहाँ तक पहुँचना मेरे लिए मुश्किल रहा है। जब आप एक ऐसी सीट से चुनाव लड़ते हैं जहाँ अलग अलग राष्ट्रीयता के लोग हों, तो बात और भी मुश्किल हो जाती है। आमतौर पर इसे अधेड़ उम्र के मर्दों का काम माना जाता है।
their kids to pursue.
पिछला संसदीय चुनाव यहाँ की एशियाई महिलाओं के लिए क्रांतिकारी था। ब्रिटेन के सदियों पुराने लोकतंत्र में पहली बार छह एशियाई महिलाएँ चुनाव जीतकर संसद तक पहुँची। इस बार के आम चुनावों में महिला उम्मीदवारों की संख्या कुल प्रत्याशियों का 26.1 है। साल 2010 में ये 21.1 थी। देखकर लगता है कि महिलाओं की संख्या बढ़ी है, लेकिन एक सच ये है कि इस अत्याधुनिक समाज और दुनिया के सबसे पुराने लोकतंत्र की संसद में एक तिहाई महिलाएँ भी नहीं हैं। बड़ा सवाल यह है कि ब्रिटिश राजनीति में एशियाई महिलाओं की भागीदारी इतनी कम क्यों है और इतना वक्त क्यों लगा?
पेरेंट्स बोलते हैं कि लॉ अच्छा है लड़कियाँ के लिए। और हमारे यहाँ बहुत इंटेलिजेंट आर्टिकुलेट वुमेन हैं, लेकिन पॉलिटिक्स में नहीं जाते हैं। और ये कम्युनिटी का एक प्रॉब्लम है, क्योंकि हम बताते नहीं हैं लड़कियाँ को कि पॉलिटिक्स में जाओ।
ब्रिटेन के सामाजिक सांस्कृतिक ढांचे में एशियाई लोगों का योगदान बेहद अहम है और एशियाई महिलाएँ अब कहती हैं कि वक्त है कानूनों और नीतियों के निर्माण में भी उनकी आवाज सुनी जाए।
These Asian people have contributed tremendously and uh,
हमने ब्रिटेन को बहुत कुछ दिया है। हम अपने साथ सांस्कृतिक विविधता लाए हैं। अब ये हमारा घर है और अगर हमें लोकतंत्र में कोई बदलाव चाहिए तो जरूरी है कि हमारे ज्यादा से ज्यादा प्रतिनिधि हों।
actually enriches the British society and the.
पाँच साल पहले एशियाई महिलाओं ने पहली बार संसद की दहलीज पार की और उनकी संख्या बढ़ रही है, लेकिन ज्यादातर महिला उम्मीदवारों का मानना है कि कोई और उन पर भरोसा करे इससे पहले उन्हें खुद पर भरोसा करने की लड़ाई जीतनी होगी, जो संसद से नहीं घर से शुरू होती है। Swati Bakshi, BBC News, London.